नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खर्णा उम्योपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, एक वीडियो में हमने आपको नुक्सा बताया जिसमें आप बालों को बड़ा काला घना और खुशूरत रेश्मी बनाने का उपाए लेकिन उसमें अंडे का इस्तमाल था, हो सकता है हमारे कुछ साथी अंडे का इस्तमाल एक का इस्तमाल ना करना चाहे तो मैं आपको बताता हूँ, जादोई नुक्सा आपके बालों को काला घना रेश्मी खुशूरत करने का जिससे की आप इन महिंगे सैंपू और महिंगे दिखावे वाले छलावे वाली चीजों से बच जाएंगे और घर बैठे ही, घर में रखे समान से ही आप अपने बालों को खुशूरत बना सकेंगे यहाँ जादोई नुक्सा बनाने का मेरा मकसल यह है जो जैसा मैं हर वीडियो में कहता हूँ कैसे आपको कितने कम पैसे में आपको कितने कम पैसे में आपको बेहतर इलाज दे पाऊँ, बेहतर उपाय दे पाऊँ और वो उपाई जिसमें शायद हमारी ज़रूरत भी ना पड़े आप खुद करिए उसका लाब उठाईए और दूसरों को भी यहाँ बाते बताईए ताकि समाज इसका लाब पाई और यहाँ जो 2 से 5 बिलियन डालर की कास्मेटिक इंडस्ट्री है इसको खत्म तो नहीं करा जा सकता लेकिन इसको सीमित करा जाए अज गरीब से गरीब आदमी ट्यूब खरीद रहा है बच्चे परिवार के दबाव डालते हैं कि साब वो ट्यूब में हमको फलानी हिरोईन खुबसूरत दिखी थी वो ट्यूब उसने लगाया तो उसको चमक गई थी वो ट्यूब उसने लगाया तो उसके बाद देखे क्या वो समुंदर के पास जो है वह आड़ सूट कर रही थी और आड़ सूट करके वो आड़ हम लोग को देखने को मिल रहा था काले खने रेस्मी बाल कुछ आड़ में तो साब ऐसा दिखाया गया बाल बड़ा एक टेल आया था बड़ा खुबसूरत बीच पे बड़ा विका जिसमें की फ्रंट कवर पे अखवार का जो फ्रंट पेज होता था उसके फोटो आती थी लेकिन ऐसा कोई मरीज ऐसा कोई व्यक्ति हम जल्दी नहीं देखते जिसने वो तेल ना लगाया हो जिसमें की वो महिला का बाल सर से लेके पूरा पैर तक आता था लोगों के कमर तक आते उस पैर तक आदे लगा तो मैं आपको अच्छा नुक्सा बताता हूं इससे अपने बालों को आप खुबसूरत रख सकें बालों को आप मजबूत रख सकें बालों को आप रेश्मी रख सकें चलते हैं उस सफर पे जिस पे आप उजाने को मिलेगा ये खुबसूरत नुक्सा चलते हैं साथियों बताते हैं आपको एक खुबसूरत नुक्सा जो आपके बालो को लंबा काला घना अरेश्मी और खुबसूरत बना देगा और यहां आपको 10 से 12 रुपई के खर्चे में आप अपने मकसद को पूरा कर लेंगे पहुत छोटी सी बात है आप थोड़ा सा दही लीजे एक बड़ा चम्मच या दो चम्मच दही ले लीजे दही में थोड़ा सा आप शहेड डाल लीजे और उसमें आप केला डाल लीजे केला बनाना जो होता है उसको आप मैश कर लीजे और उसी दही में डाल लीजे और एक चबबस सरसों का तेल यानि की मस्टड ओयल ये चार चीज़ें आप लीजे, इन चारों चीज़ों को आप अच्छे से फेट लीजे, इन चारों चीज़ों को आप दो घंटा बालों में लगा लीजे और उसके बाद आप बालों को धो लीजे मैं फिर बताता हूँ आप दही लीजे दही में आप केला फेंट लीजे केला डाल लीजे शहेड डाल लीजे और सरसो कतेल यानि मस्टाड ओय डाल लीजे इन चारों चीजों को जो पेस्ट त्यार हो इसको आप दो घंटा बालों पे लगा लीजे जिसको जित्ता टाइम हो वक्त हो वक्त बड़ा किम्ती होता है और इसको आप कर लीजे और इसको लगाने के बाद आप बालों को धो लीजे और धोने के बाद जो आप बाल देखेंगे वो आपको बाल आपके सर से लेके पैर तक तो नहीं बढ़ेंगे लेकिन जो आपके बाल है वो बहुत खुबसुरत हो जाएंगे बाल का जितना डामेज है वो कंट्रोल हो जाएगा और आपके बाल रिश्णी हो जाएंगे यहां नुक्साब करिए हमको आप कमेंट पोर्सन में लिखकर इसके बारे में बताईए और अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको दूसरों को भी बताईए ताकि इससे सब का लाब हो सके पांच रुपए का दही दो से पांच रुपए का शहद पांच रुपए का केला और दो रुपए का कड़वा यानि की सरसों का यानि की मस्टर्ट ओल हो गए 17-18 रुपए 18-17 रुपए में आपको वो चीज मिलेगी जो आपको 2000 के हेयर रॉयल में नहीं मिलेगी आप करके देखें और हमको बताएं आपके जवाब का इंतजार रहेगा आपके इस वीडियो को शेयर करने का इंतजार रहेगा अगर आपको यहाँ बात हमारी अच्छी दिख रही हो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने चैनल को सब्स्क्राइब करिएगा और हमारा साथ यो ही अपना प्यार बनाए रखियेगा और अपने को जोड़े रखिएगा आपका हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत बहुत